हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने प्यारे चैनल MotorzOne पे और मैं हूं आपका साथी संजीव स्वामी। तो दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है, अभी जो पेट्रोल डीजल के प्राइस इतने ज़्यादा हाइक हो रहे हैं, साथ साथ जो सीएनजी कार है उनके भी प्राइस हाइक हो रहे हैं। तो उसको देखते हुए कंपनी है जो इलेक्ट्रिकल कारें हैं उसके ऊपर ज़्यादा फोकस कर रही है कि आने वाले टाइम में जो है इलेक्ट्रिकल गाड़ियों की तरफ जो है ज़्यादा जो है कंज्यूमर जाने वाले हैं। तो दोस्तों, अभी हाल ही में मैंने एक इंटरव्यू देखा था टाटा मोटर्स के सेल्स हेड के साथ, ask car guru वाले अमित सर का। तो दोस्तों, उस वीडियो के अंदर जो है उन्होंने बताया कि आने वाले जो टाइम है, मतलब आने वाले चार पाँच साल के अंदर जो है टाटा मोटर्स है वो कम से कम जो है दस इलेक्ट्रिकल कारें जो है मार्केट में लाने वाले हैं। तो दोस्तों, आज मैं उन्हीं के बारे में बात करने वाला हूँ कि कौन कौन सी गाड़ियाँ हैं जो मार्केट में आने वाली है इलेक्ट्रिकल कारों के तौर पे टाटा मोटर्स की तरफ से। तो, दो, तो दोस्तों, आप वीडियो को एंड तक देखना और उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, हाल ही के अंदर जो इंडिया के अंदर है ना, सबसे ज़्यादा जो है इलेक्ट्रिकल कारें हैं वो टाटा मोटर्स ही सेल कर रहा है अपनी, जिसके अंदर नंबर वन पे है टाटा नेक्सॉन का इलेक्ट्रिकल वेरियंट और दूसरा है टाटा टिगोर का इलेक्ट्रिकल वेरिएंट। उसके अलावा दोस्तों कोना है और एक जो है एम जी की जेड एस ई वी है जो इलेक्ट्रिकल के अंदर है, बट उनकी जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो मिड सेगमेंट के अंदर, बजट सेगमेंट की अगर हम बात करें तो उसके अंदर जो है हमारी आती है टिगोर और nexonev आती है टाटा मोटर्स की तरफ से। फिर भी जो है टाटा मोटर्स कंज्यूमर की रिक्वायरमेंट्स, उनके रेंज, उनको कम कॉस्ट लो बजट के अंदर डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट की गाड़ियाँ हैं जो इलेक्ट्रिकल वेरिएंट के अंदर लाने वाला है, जिसके अंदर अभी हाल ही में आपने देखा होगा टाटा की कर्व जो है कंसेप्ट इलेक्ट्रिकल कार के तौर पे जो है अनवील की गई थी, जिसके अंदर जो है उसका इलेक्ट्रिकल का जो नेक्स्ट जनरेशन जनरेशन टू जिसे वो बोलते हैं, उसका ऊपर जो है काम चल रहा है। तो ऐसे करके दोस्तों टाटा मोटर्स है वो अलग अलग इलेक्ट्रिकल गाड़ियों के बारे में प्लान कर रहे हैं कि ताकि कंज्यूमर है वो हर टाइप की गाड़ी है वो इलेक्ट्रिकल गाड़ी की तरफ जाए, क्योंकि टाटा को ये चीज़ समझ में आ गई है कि आने वाला जो टाइम है वो इलेक्ट्रिकल गाड़ियों का टाइम है और कंज्यूमर है उसकी तरफ ज़्यादा जा रहे हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाटा की तरफ से कौन कौन सी जो है इलेक्ट्रिकल गाड़ियाँ आने वाली है। तो दोस्तों, नंबर वन आती है टाटा nexonev। हाँ, टाटा nexonev अभी भी मार्केट के अंदर है, बट उसके अंदर जो रेंज है वो थोड़ी कम मिलती है, कंज्यूमर को और ज़्यादा रेंज की रिक्वायरमेंट है उसके अंदर। हालांकि वो अपनी रेंज है वो सफिशियंट है उसके लिए, तीन सौ बारह किलोमीटर के आसपास जो है वो रेंज कंपनी क्लेम करती है, वो रेंज है वो सफिशियंट है। अगर किसी को डेली यूज़ के लिए चाहिए तो वो सफिशियंट है, बट कुछ कस्टमर को रिक्वायरमेंट है ज़्यादा रेंज की, इसलिए टाटा मोटर्स है इसके अंदर एक और अपग्रेड करने जा रहा है कि इसके अंदर जो है एक हाई रेंज की नेक्सॉन के अंदर जो है एक हाई रेंज का प्रोडक्ट इनको देने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि ये कॉम्पैक्ट एसयूवी है, फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग के साथ आ रही है और काफ़ी अच्छी सेल कर रही है। तो इसमें जो है अल्टरनेट ऑप्शन दिया जा रहा है कस्टमर को, ये जो है जल्दी मार्केट में आने वाली है। तो नेक्सॉन के अंदर साथ में इसके अलावा इसके अंदर जो है एक्स्ट्रा फीचर्स भी जो है आपको देखने को मिल जाएंगे, जैसे इसके अंदर जो है मोटर है वो और ज़्यादा पावरफुल मोटर हमें देखने को मिल जाएगी, और जो रियर के अंदर जो है वो डिस्क ब्रेक हमें देखने को मिल जाएंगे, वेंटिलेटेड सीट्स हमें देखने को मिल जाएगी, क्योंकि टाटा मोटर्स ने अलग अलग गाड़ियों में जो है अपनी काजीरंगा एडिशन और डिफरेंट डिफरेंट एडिशन में वेंटिलेटेड सीट, और ये जो है अपना एयर प्योरीफायर दे दिया, तो वो जो है इलेक्ट्रिकल के अंदर भी वो डेफिनेटली आने वाला है। इसके अलावा दोस्तों इलेक्ट्रिकल nexonev ईवी के अंदर एक दोस्तों सबसे ज़्यादा डिमांड है क्रूज कंट्रोल की, तो हमें उम्मीद है कि क्रूज कंट्रोल भी जो है आपको nexonev ईवी के अंदर देखने को मिल जाएगा। साथ में दोस्तों इसके अंदर ई एस पी वगैरह भी देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा कुछ और भी जो फीचर्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे। साथ में जो इसकी जो रेंज है वो काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों अगर हम नेक्स्ट बात करें टाटा की तरफ से आने वाली गाड़ी की जो इलेक्ट्रिकल के अंदर है वो है टाटा अल्ट्रोज। दोस्तों टाटा अल्ट्रोज है वो अपने आईसी इंजन के साथ आती है, वो काफ़ी गुड लुकिंग गाड़ी है और एक हैचबैक सेगमेंट के अंदर सबसे ज़्यादा मतलब पसंद की जाने वाली गाड़ी है। आज के टाइम में बहुत शानदार गाड़ी है, फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग के साथ आती है, सबसे सेफ गाड़ी है। दोस्तों उसका जो इलेक्ट्रिकल वेरिएंट है टाटा मोटर्स ने ऑटो एक्सपो ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर शो किया था। दोस्तों वो अब जो है उम्मीद है जल्दी वो गाड़ी है जो है मार्केट में आने वाली है और वो अगर आ गई तो पहली जो है हैचबैक सेगमेंट की जो है इलेक्ट्रिकल गाड़ी होने वाली है। उसके अलावा दोस्तों बात करें तो इसके अलावा एक और गाड़ी है Tata Punch, जो आईसी इंजन के अंदर अपना काफ़ी अच्छा धमाल मचा, मिड साइज एसयूवी के अंदर काफ़ी अच्छा अपना परफॉर्मेंस दे रही है। हालांकि गाड़ी छोटी है बट उसके अंदर अगर इलेक्ट्रिकल वेरिएंट आ गया तो कस्टमर के लिए बहुत ही अच्छी बात हो सकती है। और इसकी जो रेंज है अल्ट्रोज पंच, इनकी जो रेंज है वो 250 से 300 किलोमीटर के आसपास जो है रेंज हो सकती है। दोस्तों अगर पंच इलेक्ट्रिकल के अंदर जब भी आएगी तो ये सबसे सस्ती जो है इलेक्ट्रिकल गाड़ी होने वाली है। और इसके अलावा दोस्तों एक जो है टाटा ने अपनी कंसेप्ट करो जो है कंसेप्ट इलेक्ट्रिकल कार जो है लॉन्च की है, उसका भी अगर हम बात करें तो वो जो नेक्स्ट जनरेशन इलेक्ट्रिकल व्हीकल होगी, क्योंकि अभी जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल आ रहे हैं वो जिप्ट्रॉन टेक्नोलॉजी के साथ आ रहे हैं और कर्व है वो एक नेक्स्ट जनरेशन इलेक्ट्रिकल व्हीकल होगा जिसकी रेंज काफ़ी अच्छी होगी, लगभग 500 किलोमीटर के आसपास इसकी जो रेंज है वो काफ़ी सफिशिएंट हमें जो है रेंज मिलने वाली है और काफ़ी बड़ी जो है ये गाड़ी होने वाली है। ये मान के चलिए लगभग क्रेटा के आसपास सेगमेंट की ये गाड़ी है और जिसका जो लुक दिखाया अभी कंसेप्ट के अंदर काफ़ी शानदार लुक है। उम्मीद करते हैं कि उसके अंदर कुछ जो लुक्स और कुछ है वो वैसा ही आ जाए तो, बट जो है कंसेप्ट कर्व है वो इलेक्ट्रिकल के अंदर आने वाली है जो दो साल बाद में आएगी, लगभग ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के अंदर आने वाली है। इसके अलावा दोस्तों sierra जिसका इलेक्ट्रिकल वेरिएंट जो है टाटा ने ऑटो एक्सपो के अंदर शो किया था, वो भी जो है एक काफ़ी डिमांडेड गाड़ी है जिसको काफ़ी लोग वेट कर रहे हैं और काफ़ी गुड लुकिंग और मस्कुलर जो है गाड़ी इलेक्ट्रिकल वेरिएंट के अंदर आने आने वाली है। तो जो टाटा sierra है वो प्लेटफॉर्म जिसका जो प्लेटफॉर्म है वो वो होगा सिग्मा प्लेटफॉर्म पे जो है वो पहली गाड़ी होगी टाटा मोटर्स की तरफ से। और इसके अलावा इस और दोस्तों इसके अलावा जो है कुछ और भी गाड़ियाँ जिनके अभी तक जो है टाटा मोटर्स ने नाम नहीं बताए हैं, बट ये मान के चलिए दो या तीन साल के अंदर इलेक्ट्रिकल गाड़ियों की भरमार होने वाली है टाटा मोटर्स की तरफ से। इस इसके साथ साथ और भी जो मैन्युफैक्चरर है वो भी ईवी के अंदर जो है अपना हाथ आजमाने वाले हैं, जल्दी जो है अलग अलग मैन्युफैक्चरिंग की गाड़ियाँ ईवी के अंदर आने वाली है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो मेरी तरफ से जिसके अंदर मैंने आपको बता दिया कि कौन कौन सी गाड़ियाँ जो टाटा मोटर्स है आने वाले दो तीन साल में लॉन्च करने वाला है। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना और दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं किसी नए वीडियो में।